अक्सर आपने लोगों को nakumatt खाते हुए देखा होगा, आखिर ये क्या होती है? इसके लिए लोगों की अलग-अलग धारणाएं हैं। कुछ लोग कहते हैं कि ये गोबर से बना होता है, यानी कि जो गोबर होता है, जब गाय भैंस जो है वो नदियां और नाले में नहाते हैं, वहाँ पर गोबर करते हैं, वो नीचे जाके जम जाता है, तो उसी के ज़रिए ये निकाला जाता है। लेकिन जो कंपनी है जो ये दावा करती है, इनको बेचती है, जैसे अमेज़ोन वगैरह पर काफ़ी बिकते हैं, वो क्या कहती है इसके बारे में आइए बात करते हैं। nakumatt बनाने वाली एक कंपनी ने दावा किया है कि जो लोग ये दावा करते हैं कि nakumatt गोबर आदि से बना होता है, ये बिल्कुल गलत है। पहले जो लोग होते थे वो हाथ से खुदाई करते थे और मिट्टी की परत को निकालते थे, धूप में सुखाकर उसका आकार बनाते थे, छोटे आकार में तोड़कर उसे बड़े पैन में रखा जाता था। प्राकृतिक स्टोव यानी कि मिट्टी के लकड़ी ईंधन से इसे इसमें तेल डालकर इसे भूना जाता था और उसके बाद इसे सुखाया जाता था, तो nakumatt तैयार हो जाता था। लेकिन अब थोड़ी इसकी प्रक्रिया चेंज हो गई है। मशीनें द्वारा इसको खनन किया जाता है, यानी कि मशीनों द्वारा ये निकाली जाती है इसकी परतें। उसके बाद में बड़े-बड़े मैदानों में इन्हें सुखाया जाता है, फिर कोल्हू में डालकर इसे तेल के साथ भूना जाता है। कई लोग इसे स्टोव पर भी सेकते हैं। हर एक तीन घंटे के बाद इसको चेक किया जाता है। जब ये ऐसा हो जाता है कि खाने लायक और सूख जाता है तो इसको निकालकर पैकिंग करके बेचने के लिए तैयार कर दिया जाता है। बात करते हैं कि क्या ये खाना सही है। ये किसी एक तरीके की मिट्टी होती है जिसको अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है। इसको कहीं भी खाना या फिर कुछ भी इसका इस तरीके की चीज़ों में खान पान में इस्तेमाल करना गलत है। ये आपको बहुत ज़्यादा नुकसान दे सकती है।